आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। जो आरएसएस है वो 1925 में बनी, बीजेपी तो अभी बनी है।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
तो दोस्तों, आप लोगों ने तो खबर सुन ली होगी कि चीन के ग्वादर पोर्ट में एक बहुत बड़ा मुसलमान सुसाइड आतंकवादी हमला हुआ है और उसमें कुछ पाकिस्तानी, कुछ बच्चे और कुछ चीनियों के मारे जाने की खबर सामने आई थी। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि इस खबर के आने के सोलह से लेकर चौबीस घंटों पहले चीन ने न सिर्फ अफगानिस्तान के सरकार बजाय तालिबान का समर्थन करने की बात कही थी, बल्कि चीन जो है वो यहाँ तक भी घोषणा करने वाला था कि वो समय के चलते तालिबान को मान्यता दे देगा। फिर दोस्तों, उसके बाद जब चीन द्वारा ऐसा बयान दिया गया, तब जो चीन के अंदर ही चीन के कम्युनिस्ट पार्टी के कुछ नेता थे, उन्होंने चीनी राष्ट्रपति के साथ साथ चीन कुछ जो बड़े अधिकारी हैं उनके ऊपर न सिर्फ सवाल उठाए, बल्कि उन्होंने चीन के राष्ट्रपति से लेके चीन के विदेश मंत्री को अपने फैसले पर दोबारा विचार करने के बाद भी कही थी। लेकिन दोस्तों, अब जो चीनियों पर मुसलमान आतंकवादी हमला हो चुका है, इसके बाद अब जो शी जिनपिंग हैं वो ना सिर्फ और ज़्यादा भड़केंगे, बल्कि अब फिफ्टी फिफ्टी ये भी चांस है कि जो चीन है वो अपनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी को पाकिस्तान के अंदर तैनात करेगा। और आपको बता दें कि पाकिस्तानी ग्वादर पर ये जो हमला हुआ है, इसमें अभी तक जो कोई साफ नहीं हुआ है ये तालिबान द्वारा किया गया है या फिर किसी एक बाहरी ताकत ने किया है। लेकिन आपको बता दें कि जो पाकिस्तान है उसने इस हमले का जिम्मेदार न सिर्फ भारत के सिर पे फोड़ा, बल्कि पाकिस्तान जो है वो आने वाले समय में ये भी कहेगा कि जो पाकिस्तानी ग्वादर पोर्ट में आतंकवादी हमला हुआ है, इसमें भारत की खुफिया एजेंसी यानी रॉ और बलोच लिबरेशन आर्मी का हाथ हो सकता है। और जो पाकिस्तान है वो ना सिर्फ इसे पूर्ण रूप से साबित करने की कोशिश करेगा, बल्कि उसने अब इसकी योजना बनाना भी शुरू कर दिया होगा। और आप लोग अभी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना, क्योंकि जो चीन के ग्वादर पोर्ट में ये एक मुसलमान आतंकवादी हमला हुआ है, इस पर चीन का क्या रिएक्शन आता है, इसकी जानकारी भी हम आप लोग को आने वाले समय में देंगे।